Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English Literature 247 As you all know we have started a series of MCQs और उस series की हमारी 25th वीडियो है इससे पहले 24 वीडियोस में हमने Old English Literature, Age of Chaucer, Age of Revival, Elizabethan Age, Jacobian and Carolyn Age को MCQs के माध्धम से डिसकस किया है यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से देख सकते हैं आज की इस वीडियो में हम Civil War और Interregnum Period के एक बहुत ही इंपॉर्टन राइटर जोन मिल्टन को डिसकस करेंगे तो चली हम शुरू करते हैं अपने आज के इस वीडियो को हमारा फस्कोशन है यह कहना सार है कि जो औलिवर क्रोमवेल होते हैं उनको लॉड़ प्रोटेक्टर कब कहा जाता है किस साल में कहा जाता है फस्ट है 1642 सेकंड है 1648 थार्ड है 1649 फॉर्थ है 1653 और इसका सभी आंसर है 1653 ओलिवर क्रॉम्बल जो होते हैं ये बैसिली कमांडर इंचीफ होते हैं इंगलेंड के आर्मी में और ये इंगलेंड के आर्मी को लीड कर रहे होते हैं किंग चार्ल्स फस्ट के अगेंस्ट में सिविल वार के दवरान ये लॉर्ड प्रोटेक्टर होते हैं 1653 से अपनी मृत्य तक दैट मिंस की 1658 तक के तो सही आंसर होगा अगला कोश्चन हमारा है सेकंड नंबर का ये जो लाइन है और इसका सही आंसर है B का हमारा सेकंड का B है जोन मिल्टन के द्वारा ये लाइन लिखे गई जोन मिल्टन की एक बहुत ही फेमस पोएम है L. Ilegro और उसी में ये लाइन लिखे गई है शेक्सपेर के बारे में L. Ilegro की मेनी होती इसकी मेनी होती हैप्पी में और इसी के एक companion poem होती है जो है इल्पेंसे रोसो जिसकी मेनी होते मिलोंकोली में अगला कोशन हमारा है थार्ट अंबर का वीच आप दा फॉलिंग walks was composed during Milton's retirement at Horton ये कहना चाहते हैं कि Milton का कौन सा walk है जो कि इनके retirement के समय compose किया गया था Horton में होटन ये एक जगह है जब ये अपने retirement के समय वहाँ पर रह रहे होते हैं तो उसी में poem को compose करते हैं तो कौन सी poem compose करते हैं आपको बताना है फस्ट है एल एल एलिग्रो सेकंड है इल पेंसे रोसो थार्ड है लिसिडस फॉर्थ है इसका सही आंसर है इसका सही आंसर है डी इस जो एल एल एलिग्रो और इल पेंसे रोसो ये इनकी companion poem हैं ये दोनों Italian word हैं एल एल एलिग्रो की meaning होती है happy man और इल पेंसे रोसो की meaning होती है melancholy man ठीक है तो ये important है exam में पुशे गए हैं अगला question हमारा है fourth number का about whom did the milton say milton किसके बारे में कहें है कि dear son of memory great year of fame ये line किसके बारे में कही गए ही आपको बताना है first है Shakespeare second है Spencer third है Marlow fourth है Homer तो ये कहे गए ही Shakespeare के बारे में John Milton का एक sonnet है जिसका नाम है on Shakespeare और ये on Shakespeare है इसको John Milton के दोरा लिखा गया है और इसी में ये line यूज की गई है ये जो on Shakespeare ही है 16 line की sonnet है एक single stanza में इसे लिखा गया है और इसे लिखा गया है I am big pentameter में तो सही answer होगा first अगला question हमारा है five number का the prose essays of Milton were called ये कहना चाहते हैं कि Milton के जो prose essays है उन्हें क्या कहा जाता है first है pamphlets second है tracts third है apologies fourth है discourses सही answer है tracts अगला question है six number का the plot of Milton's commerce is borrowed from Milton का जो commerce है उसका plot कहां से लिया गया है आपको बताना है first है odyssey second है illiad third है metamorphoses fourth है anis और सही answer है first odyssey से लिया गया है commerce का plot अगला question हमारा है seven number का जोन मिल्टन से एल एलिग्रो इस डश centering on the joy of taking parts in the delight of a spring day और आपको ये बताना है कि जोन मिल्टन का जो एल एलिग्रो है ये किस type का poem है first है an a clock second है a lyric third है a heroic poem fourth है a petrarchan sonnet तो सही answer इसका है second ये एक lyric poem है अगला question हमारा है eight number का Milton wrote dash sonnets all together और आपको ये बताना है कि जोन मिल्टन ने total कितनी sonnet लिखी थी first है 24 second है 30 third है 32 fourth है 38 और इसका सही answer है first 24 अगला question हमारा है nine number का in which work does Milton say love virtue she alone is free ये जो line है ये किस में use की गई है first है lycidas second है commerce third है L allegro fourth है arcades और इसका सही answer है B इसको commerce में ये line use के गई है जो कि जोन मिल्टन के द्वारा लिखा गया है अगला question हमारा है ten number का which is the first archaeological treatise in English आपको ये बताना है कि पहली archaeological treatise कौन सी है इंग्लिश में first है the decline and fall of Roman Empire second है hedriotaphia third है the antiquary fourth है anatomy of melancholy और ten number का हमारा सही answer है B hedriotaphia अगला question हमारा है 11 number का about whom does wordsworth say ये wordsworth किस के बारे में कहते हैं आपको बताना है England had need of the यानि कि England को तुम्हारी इसमें जरूरत है ये किस के बारे में कहें first है Shakespeare second है Cromwell third है Milton fourth है Russo सही answer है Milton William Shakespeare की एक poem है जिसका नाम है London ये जोइन एटीन जिरूरो टो अर उसमें ये जोन मिल्तन को याद करते हैं और वो कहते हैं कि जो इंगलेंड के people हैं बहुत ज़्यादा selfish हो गए हैं इनहें इंगलेंड को अब तुम्हारी जरूरत है तो कौन सी poem है London एटीन जिरूरो टो है और लिखा गया है Shakespeare के दौरा और Milton के बारे में कहते हैं तो सही आंसर होगा C अगला कोशन हमारा है 12 नमबर का यह कहना चाहते हैं कि वर्सवत की कौन सी पोएम है जिसमें वो England की people को criticize करते हैं उन्हें कहते हैं कि यह stagnant और selfish हो गये हैं और eulogize करते हैं यानि की प्रशंसा करते हैं जोन मिल्टन को eulogize बेसेकलि हम यूज करते हैं किसी की प्रशंसा करने के लिए उसके मरने के बाद जो जोन मिल्टन मर चुकी होते हैं उस पोएम में की प्रशंसा करते हैं तो सही आंसर कौन सा होगा आपका बताना है फर्स्ट है लंडन एटीन जिरो टू सेकंड है कमपोस्ट अपान वेस्ट मिनिस्टर ब्रिज सेप्टेंबर थी एटीन जिरो टू थर्ड है दा प्रिलूट फॉर्थ है मिल्टन और ट्वेल नंबर का हमारा जो सही आंसर होगा वो है लंडन 1802 तो यह जो लंडन 1802 है इसको लिखा गया वर्सवर्थ के द्वारा इसमें वो John Milton को याद कर रहे होते हैं और यह कहते हैं कि जो इंगलेंड के पीपल है बहुत ही स्टेगनट होगए हैं हो गए हैं और मिल्टन की प्रशंसा करते हैं तो सही आंसर होगा फर्स्ट अगला कोश्चन हमारा है थार्टीन नम्मर का वर्ट डज मिल्टन से दा सिटी ओफ लंडन वेर लाई का गार्मेंट यह कहना चाहते हैं कि जो लंडन की सिटी है वो एकदम कपले पहने हुए यह गा अगला कोश्चन हमारा हो जाएगा फोर्टीन नम्मर का और फोर्टीन नम्मर का कोश्चन है अरेंज दा फाउलिंग बुक्स क्रोन लोजिकली यह जो बुक्स हैं को क्रोनोलोजिकली अरेंज करना है फस्ट है तो इसमें एक एक करके हम डिसकस करते हैं यह जो आइनोटोमी आफ मेलनकोली है इसको लिखा गया है 1621 में और यह लिखा गया रोबर्ट बटन के द्वारा तो इसे सबसे पहले लिखा गया है ठीक है इसके बाद में सेकंड है आस्टिरिया रिडक्स इसको 1660 में लिखा गया है बाइ जौन बाइडिन के द्वारा तो इह हो जाएका सेकंड अचिरिया डिक्स ए और 33 है पैरेडाइस बिगें लिखा गया है जौन मिंटल के द्वारा जोड़ाा जो के 1671 में तो यह हो जाएका 3 और लास्ट है यह जाले करता है डवे घर वर्ट 1700 में लिखा गया है वाइ विलियम कॉंग रीव के द्वारा और ये हो जाएगा 4th तो यदि इनको हम arrange करें तो हमारा सही answer कौन सा होगा 1st होगा तो 14 का 1st is the right answer अगला question हमारा है 15 number का About which period in English literature did Milton say the area पैगाचिका ये कहना चाहते हैं कि किस period के बारे में Milton अपनी prose work area पैगाचिका में कहते हैं a noble and present nation rousing herself like as a strong man after sleep and shaking her invisible locks ये किस के बारे में कहते हैं किस period के बारे में 1st है चौसेरियन period 2nd है अलिजाबेथन period 3rd है civil war period 4th है restoration period तो सही answer है C civil war period के बारे में कहते हैं अगला question हमारा है 16 number का ये कहना साथ हैं कि ये कहाँ पर जो साइटन होता है वो कहाँ पर अपना council करता है fallen angel का 1st है paracelsus 2nd है panamonium 3rd है celestial city और 4th है garden of eden तो सही answer इसका है panamonium अगला question हमारा है 17 number का in which year were the theaters closed down in England after the civil war ये कहना साथ हैं कि किस साल England के जो theaters से उनको close कर दिया गया था civil war के बार 1st है 1639 2nd है 1640 3rd है 1642 4th है 1649 और हमारा 17 number का सही answer है C 1642 अगला question हमारा है 18 number का who of the following wrote an ode on the birth of Christ इसमें का कौन सा writer है जिसने Christ के birth पर एक ode लिखा है 1st है John Don 2nd है John Milton 3rd है John Dryden 4th है GM Hopkins तो हमारा 18 number का सही answer है John Milton ने लिखा है अगला question हमारा है 19 number का who called Milton किसने Milton को कहा है the poetical son of Spencer ये line किसके दोरा कही गई है तो 1st है Charles Lamb 2nd है Alexander Pope 3rd है Samuel Johnson 4th है John Dryden और सही answer है John Dryden है और John Dryden ही England के officially पहले poet laureate होते हैं और इन्हें चुना जाता है 1668 में अगला question हमारा है 20 number का what is the worst medium of Milton's Paradise Lost ये कहना चाहते है जो Milton की Paradise Lost है ये एक epic है और इसको किस verse में लिखा गया है इसका किस तरीके से लिखा गया है फर्स्ट है heroic couplet में सिकंड है quartres थर्ड है spencerian stanza फोर्थ है blank words और इसका सही answer है D इसको blank words में लिखा गया है अगला question हमारा है 21st number का There are dash books in paradise lost बहुत important question है कई बार पूशा गया है कि Paradise Lost में कितनी books है 1st है 10 2nd है 12 3rd है 24 4th है 25 सही answer है B इसमें 12 books है अगला question हमारा है 22 number का Milton's on his blindness is dash that laments his loss of eyesight ये कहना सहत है कि Milton की जो on his blindness है ये किस type की poem है 1st है an odd 2nd है an analogy 3rd है a sonnet 4th है a play तो 22 number का हमारा सही answer है इसी एक परकार की sonnet है अगला question हमारा है 23 number का The major theme of Milton's paradise lost is ये जो Milton की paradise lost है ये एक epic है इसकी major theme क्या है 1st है morning a death 2nd है sentence and disobedience 3rd है fall of man 4th है the creation of man और सही answer है fall of man अगला question हमारा है 2nd last question है Lysidus mons the death of Lysidus एक poem है जो कि किसकी death पे mourn करता है फर्स्ट है आर्थर हैलम सेकंड है आर्थर क्लोफ फर्ट है ओलिवर क्रोमवेल फॉर्थ है एडवर्ड किंग और सही answer है एडवर्ड किंग ये जो हमारा Lysidus poem होता है ये एक pastoral allergy है इसको लिखा गया था 1637 में और इसे publish किया गया था 1638 में इसे जोन मिल्टन के दोरा लिखा गया है और इसे dedicate किया गया है एडवर्ड किंग को एडवर्ड किंग जो होते है इनकी Irish Sea में डूप कर मिरित्वी हो जाती है और उन्हीं की मिरित्वी पर इस poem को लिखा गया है जोन मिल्टन के दोरा यह जो Edward King होते हैं यह John Milton के friend होते हैं Cambridge University में इस poem में total 193 lines हैं और इसमें irregular rhyme का प्रियोग किया गया है यानि कि इसमें कोई rhyme नहीं है, irregular rhyme है तो हमारा सही answer होगा third और sorry fourth अगला question हमारा है जो कि आज का last question है In which year was Paradise Lost published? Paradise Lost को कब publish किया गया था? first है 1661, second है 1667, third है 1669, fourth है 1670 सही answer 1667 और यह बहुत important question है कई बार एक जम में पूशा गया है तो यह है हमारे आज के questions हमें उम्मिद है आपको समझाए होंगे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में till then take care, have a good time